हमारे चैनल Food With Afiya को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, इससे मेरी आने वाली हर नई रेसिपीज़ की वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेंगी। अस्सलामुअलैकुम, आज हम बनाने जा रहे हैं Elsa frozen doll cake. हम एगलेस केक बनाने वाले हैं। केक हमारा अंदर से चॉकलेट होगा और बाहर से हम वनीला की Frosting करेंगे। तो वन एंड हाफ़ cup इसमें मैदा ऐड करेंगे, डेढ़ cup मैदा ऐड करना है हमको। एक cup मैंने पाउडर शुगर ली है, ये मेरे सेम cup का नाप है दोनों। तो डेढ़ cup मैदे में एक cup मैंने पाउडर शुगर ली है, two pinch of baking soda, one teaspoon baking powder डालेंगे। ये आधा cup मैंने Cocoa powder लिया है, इसको भी डाल देंगे इसमें। ड्राई Ingradients को हमें मिक्स कर लेना है अच्छी तरह से। तो ड्राई Ingradients को मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसमें वन tspn vanilla essense डालेंगे। एक cup मैंने Milk लिया है और आधा cup मैंने रिफाइंड Oil लिया है। आप butter का भी यूज़ कर सकते हैं। इनको मिक्स करेंगे। तो एक cup दूध में इसमें और डालूँगी। टोटल हमें दो cup दूध लगा है। तो ये देखिए हमारे केक का बैटर बनके बिल्कुल रेडी है। बस इतना ही थिक रखना है आपने, ज़्यादा पतला नहीं करना है। तो ये मैंने मोल्ड ले लिया है, ये Dall cake का मोल्ड है, आपको इजीली मिल जाएगा ये केक की शॉप पर। इसको मैंने Oil से ग्रीस कर लिया है और सेंटर में मैंने छोटा सा butter पेपर कट करके रख लिया है। अब इसमें हम हमारे केक के बैटर को डाल देंगे। इसको टैप कर लेना है ताकि एयर बबल्स निकल जाए। टू सॉरी वन एटी temprature पे मैं इसको फिफ्टी मिनट्स के लिए बेक कर लूँगी अवन में। आप विदाउट अवन भी बना सकते हैं इसको। तो ये देखिए केक हमारा बेक हो चुका है। स्टिक से चेक कर लेते हैं, बिल्कुल क्लीन है। इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे साइड में। तो जब तक हमारा केक ठंडा हो रहा है हम Frosting रेडी कर लेते हैं। ये टॉप लाइट की मैंने क्रीम ली है, Whipping cream.
आपकी क्रीम बिल्कुल चिल्ड होनी चाहिए, बहुत ठंडी होनी चाहिए। डेढ़ cup मैं इसमें Whipping cream लूँगी। अगर आपकी क्रीम ठंडी नहीं होगी तो वो व्हिप नहीं होगी अच्छी तरीके से। तो आपको हमेशा से याद रखना है, एकदम चिल्ड क्रीम लेना है। अगर आपने फ्रीज़र में रखा है तो आप उसको बर्फ़ उसका मेल्ट होने तक बाहर निकाल के रख लीजिए, उसके बाद उसको यूज़ कीजिए। आपको इसमें Vanilla essense या पाउडर शुगर डालने की ज़रूरत नहीं है। इसमें Vanilla essense और पाउडर शुगर पहले से ही है। तो पहले स्पीड को हमें लो रखना है। एक पर रखा है मैंने स्पीड को और इसको थिक होने तक हमें बीट कर लेना है। तो ये देखिए थिक हो रहा है। अब स्पीड को हमें फास्ट कर देना है और इसको बीट कर लेना है। तो ये देखिए हमारी क्रीम कितनी अच्छी तरीके से बीट हो चुकी है। बहुत अच्छी पिक्स आई है इसमें। ओवर बीट नहीं करना है वरना आपकी क्रीम में क्रैक आ सकते हैं। आपको स्पून से क्रीम को उठा लेना है इस तरीके से और पलटी कर देना है स्पून को। अगर आपकी क्रीम गिर रही है तो फिर से बीट कर लीजिए और देखिए नहीं गिर रही है तो मतलब परफेक्ट आपकी क्रीम बीट हो चुकी है। मैं इसको फ्रीज़ में रख दूँगी। तब तक हम हमारे केक को पलटी कर लेंगे प्लेट में। बटर पेपर को हम निकाल लेंगे। ये जो हमारा फुला हुआ हिस्सा है केक का, उसको हम कट कर लेंगे, शेप दे देंगे। और तीन पार्ट में मैं केक को कट कर लूँगी। मैं तीन लेयर लगाने वाली हूँ। अगर आप दो लेयर लगाना चाहते हैं तो आप इस तरीके से दो पार्ट भी कर सकते हैं इसके। तो ये देखिए तीन पार्ट्स में मैंने कट कर लिया है केक को। अब Sugar serup बना लेते हैं। टू टीस्पून मैंने शुगर ली है, इसमें हाफ़ टी स्पून मैं Vanilla essense डाल रही हूँ। Vanilla essense डालने से टेस्ट ज़्यादा अच्छा हो जाता है Sugar serup का। और हाफ़ cup मैं इसमें पानी डालूँगी। अगर आपको Vanilla essense डालना है तो डालिए, वरना स्किप कर दीजिए, बट ये डालने से टेस्ट ज़्यादा बढ़ जाता है। तो टर्निंग टेबल ले लिया है मैंने, इस पर मैं क्रीम लगा दूँगी थोड़ी और केक बोर्ड को रख देंगे हम इसके ऊपर ताकि ये खसके ना। और केक बोर्ड पर भी मैं क्रीम लगा लूँगी, हमारी Frosting क्रीम, ताकि केक हमारा हिले ना केक बोर्ड से।
तो सबसे लास्ट वाला जो पार्ट है हमारे केक का, उसको हम रख लेंगे इस पर। और Sugar serup जो हमने बनाया था उसको अच्छी तरीके से हमें इस पर पोर कर देना है, सोक कर लेना है केक को किनारों पर, बीच में। अब इस पर हमने क्रीम लगा देना है हमारी Frosting जो हमने रेडी की थी। अब सेकंड वाला पार्ट हम रखेंगे केक का। पहले आपको साइड में Frosting कर लेनी है, उसके बाद सेकंड वाले पार्ट पे आपको वो Sugar serup लगा लेना है, वरना आपका केक टूट सकता है सॉफ्ट होने की वजह से। अब सेम मेथड थर्ड वाला रखेंगे, उस पर भी हम Sugar serup पोर करेंगे और Frosting से उसको हमें कवर कर देना है। ये मैंने साइड स्क्रैपर लिया है प्लेन वाला, इससे हम प्लेन शेप दे देंगे हमारे केक को। हमें ज़्यादा Frosting नहीं लगानी है, क्रीम हल्की ही लगानी है कि केक हमारा कवर हो जाए, क्योंकि हम इस पर डिज़ाइन भी करने वाले हैं। तो ये देखिए शेप दे दिया है मैंने केक को। जहाँ जहाँ से आपको लग रहा है शेप सही नहीं है वहाँ से आप दे दीजिए। मैं तीन कलर के बना रही हूँ Dall cake, मैं उसमें तीन शेड देने वाली हूँ। तो इसके लिए मैं Whipping cream के तीन हिस्से कर लूँगी, तीन पार्ट कर लूँगी मैं उनके। और चौथा पार्ट मैं वाइट प्लेन रखूँगी। तो ये तीन पार्ट मैंने कर लिए हैं क्रीम के। अब मैंने स्काई ब्लू कलर लिया है, एक में मैं स्काई ब्लू कलर डालूँगी वन ड्रॉप। ग्रीन कलर डालेंगे सेकंड वाले में, वन ड्रॉप ही डालना है आपको। और ये मैंने लेमन येलो कलर लिया है, इसको भी हम वन ड्रॉप डालेंगे इसमें। तो इसको हम मिक्स कर लेंगे ब्लू कलर को क्रीम में। मुझे कलर थोड़ा लाइट लग रहा था तो इसलिए मैंने दो ड्रॉप और ऐड किए हैं ब्लू कलर के इसमें। तो ये ये कलर परफेक्ट है हमारा। ये मैंने पाइपिंग बैग ले लिया है, ये नोज़ल लिया है मैंने, स्टार नोज़ल है, सिक्सटी वन नंबर का लिया है मैंने इस तरीके का। ये बड़ा साइज़ है स्टार का, अगर आपको छोटा लेना है तो आप छोटा भी ले सकते हैं। इस तरीके से इसमें डाल देना है। क्रीम डालने के बाद उसको कट कर लेना है नाइफ सॉरी कैंची से।
इसको ग्लास में डाल के पाइपिंग बैग को इस तरीके से हमें क्रीम को डाल देना है इसमें। तो सारी क्रीम को मैं इसमें डाल दूँगी इसी तरीके से। अब इसको कैंची से कट कर लेंगे हम। देखिए इस तरीके से आपने इसको रेडी कर लेना है। अब ये सेकंड वाला जो ग्रीन कलर का हमने बनाया था हमारी Whipping cream, उसमें मैं one, one drop blue colour की डाल रही हूँ क्योंकि मुझे सी ग्रीन कलर चाहिए। ग्रीन कलर में शेड्स होते हैं ए बी सी, तो मुझे सी ग्रीन शेड चाहिए। तो ग्रीन कलर में ब्लू कलर डालने से आपका सी ग्रीन शेड बनकर रेडी हो जाएगा इस तरीके का। ये देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल कलर है ये। तो अब हम डिज़ाइन बनाने चलते हैं हमारे केक पर। सबसे पहले हमें डॉल लेनी है, उसको डा-, डाल देना है, सेंटर में डालना है आपको बिल्कुल। अब हम डिज़ाइन बना लेंगे। सबसे पहले मैंने ब्लू कलर लिया है। आपको जो भी कलर पसंद है आप उस कलर का बना सकते हो, ज़रूरी नहीं है तीन कलर के शेड लेना, आप कोई भी एक कलर का भी यूज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से मैं दो लाइन ड्रॉ कर लूँगी स्टार की। तो दो लाइन मैंने ड्रॉ कर ली है ब्लू कलर की। अब जो हमने सी ग्रीन कलर रेडी किया था उसकी भी मैं इसी तरीके से दो लाइन रेडी कर लूँगी। ये देखिए रेडी हो चुका। अब इसी कलर से मैं डॉल का ड्रेस रेडी कर लेती हूँ। ये रफली मैं क्रीम लगा रही हूँ, शेप नहीं दे रही हूँ। पहले मैं क्रीम लगा लूँगी पूरी ड्रेस पर। तो रफली मैंने क्रीम लगा दिया है। अब इस तरीके का मैंने स्मॉल ब्रश लिया है, ये सॉफ्ट वाला ब्रश है, इससे हम शेप दे देंगे हमारी डॉल के कपड़े को। तो ये देखिए शेप दे दिया है मैंने डॉल की ड्रेस पर। अब मैंने येलो कलर लिया है, येलो कलर ये लाइट येलो है, लाइट लेमन कलर लिया है मैंने।
अब डार्क लेमन की मैंने दो लाइन बनाई है और एक वाइट कलर की बनाई है मैंने। तो ये देखिए केक हमारा इस तरीके से कंप्लीट हो चुका है। अब मैंने ये जो वाइट प्लेन क्रीम रखी थी उसको मैंने पाइपिंग बैग में डाल के बारीक सा मैंने उसको कट कर लिया है। ज़्यादा कट नहीं करना है, मोटा पतला कट करना है। और इस तरीके से डॉट बनाते हुए मैं इसके किनारियों पर फिनिशिंग दे दूँगी ड्रेस की। इससे अच्छा लुक आएगा हमारी डॉल की ड्रेस का। तो इस तरीके से मैंने रेडी कर लिया है, साइड्स को कवर कर लिया है डॉट से। अब इसकी स्लीव्स बना लेंगे हम। इसी तरीके से डॉट देते हुए आपको स्लीव्स बना लेनी है। बहुत ही इजी मेथड है ये। अगर आप स्लीव्स नहीं बनाना चाहते हैं तो नहीं भी बना सकते हैं, ऐसे भी रख सकते हैं। तो ये एक स्लीव्स हमारी रेडी हो चुकी है, दूसरी भी मैंने रेडी कर ली है। मुझे गला थोड़ा खाली लग रहा था डॉल का, तो मैं नेकलेस बना लूँगी। थोड़ी मोटी लाइन ड्रॉ कर लेनी है आपको नेक पर। तो इस तरीके से मैंने नेकलेस बना लिया है। अब टॉप्स भी बना लेते हैं हम। एक बड़ा सा डॉट दे देना है हमें, ये देखिए इस तरीके से। अब दूसरे कान पर भी हम दे देंगे डॉट। तो ये देखिए दोनों इयररिंग्स बनकर रेडी हो चुके हैं। हमारी एल्सा फ्रोज़न डॉल बनकर रेडी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और कमेंट में ज़रूर बताएं आपको मेरा Dall cake कैसा लगा।